हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर दोस्तों आप भी free fire गेम को खेलते हैं और आपके सामने कुछ इस तरह का error आ जाता है, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख ही सकते हैं,
Download failed retry.
जैसे ही दोस्तों आप ओके करते हैं तो ये error आपके पास दोबारा से आ जाता है। इस error से छुटकारा पाने के लिए दोस्तों आप हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। और दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस error से छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले जो दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको दोस्तों सिंपली अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना होगा। मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेने के बाद जो दोस्तों आप सभी को थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। स्क्रॉल करके नीचे आने के बाद जो दोस्तों आपको अपनी सेटिंग में कहीं पे भी ऐप्स को ढूंढ लेना होगा। ऐप्स को ढूंढ लेने के बाद जो दोस्तों आपको यहाँ पे ऐप्स पे क्लिक करना होगा। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद जो दोस्तों आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना होगा। मैनेज ऐप्स में क्लिक करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को मैनेज ऐप्स में सर्च कर लेना होगा free fire. Free fire search करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को free fire पर क्लिक करना होगा। free fire पे क्लिक करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना होगा। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आने के बाद जो दोस्तों आपको यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट डाटा यूज़ पे क्लिक करना होगा। रिस्ट्रिक्ट डाटा यूज़ पे क्लिक करने के बाद जो दोस्तों अगर आप सभी ने ये टिक नहीं लगाए हुए हैं, जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो आपको WiFi और mobile data पे टिक लगा के आपको ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद जो दोस्तों आपको ऊपर की तरफ आना होगा। ऊपर की तरफ आने के बाद जो दोस्तों आपको यहाँ पे फोर स्टॉप पे क्लिक करना होगा। फोर स्टॉप पे क्लिक करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद जो दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करना होगा और दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर कैचे पे क्लिक करना होगा। क्लियर कैचे पे क्लिक करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद जो दोस्तों आपको दोबारा से नीचे की तरफ क्लियर डाटा पे क्लिक करना होगा और दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करना होगा और दोस्तों आपको ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद जो दोस्तों आप सभी को यहाँ पे ऐप परमिशन पे क्लिक करना होगा और दोस्तों आपको सभी परमिशन को इनेबल कर देना होगा। इनेबल करने के बाद जो दोस्तों आपको दोबारा से अपनी गेम को ओपन कर लेना होगा। दोस्तों हम ओके कर एक बार अपनी free fire को बैकग्राउंड में से हटा देते हैं। अब दोस्तों हम free fire को दोबारा से ओपन करते हैं। free fire को ओपन किया तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा free fire थोड़ा दोस्तों आपको वेट कर लेना होगा।
वेट कर लेने के बाद जो दोस्त, दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप थोड़ा सा वेट और कर लीजिए, मैं आपको दिखा दूंगा ये error हमें आ रहा है या नहीं आ रहा है। देख लीजिए दोस्तों, जो वो हमें error आ रहा था वो अब हमें error नहीं आ रहा है। ये हमारी free fire ओपन हो चुकी है। होप दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।